ओके हेलो फ्रेंड कैसे हूँ आप से मैं हूँ विशी और आप देखरें बाउंटू इन्वेश यूट्यूब चैनल आज जो हम इस वीडियो में बात करने वाले वो कल क्या एक्सपारी की संभावन आगे वो देखेंगे इसके लिə हम Опcture Commercial Analysis और Technical Analysis करेंगे स्वापको एक आइडिया है कि Market की साट जा सकता है और क्या है कि Technical Analysis से आपको Support Registance मिन से किस्वाप को कल के लिए पता चले कौन से Support कोंकी और होगे तो अभी तका आपने अमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए और वाजू में जो बंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दिजी जिसको आपको अमारी नोटेविशन सबसे पहले मेल जाए और क्या है कि हम इंडिकेटर पे सीरीज ब ओपर तो जो नहीं निप्ति है वो 11,950 के 12,000 के बीच में ख्लोज हुआ है हम इसा बोल सकते कि 20,000 में उसकी पर पारीज हो नियर बाफाँट 12,000 भी दो सबसे ज्यादा वारा आज़ार तो इसका मतलब यह हुआ कि 11900 का लेवल मेरे लिए सपोर्ट की तरह वर्क करेगा तो यह थे मेरे सपोर्ट तो अब देख लेते हैं निप्टिकल कौन सा मूद दे सकता है अगर मेरे को खोल सकता हूँ कि मार्केट अपसेट जा सकता है लेकिन अगर मैं कोल साट डेख रहा हूँ तो एक ही प्राइस पे मेरे को लॉंग पोजिशन बिल्डप हुई दिख रही है वो है बारा आजार पच लेकिन एक ही प्राइस मिल रही है तो मैं इसको एड नहीं करूंगा बाद में पूट साट डेखते हैं अगर पूट साट मेरे को लॉंग पोजिशन बिल्डप हुई दिख तो मैं इसा बोल सकता हूँ कि मार्केट जाएगा डाउन लेकिन पूट साट मेरे को एसी कोई यह हुआ कि मार्केट डाउन जाने के चांसिस है बाद में फिर से पूट साट आ जाता हूँ अगर पूट साट मेरे को क्या है कि सोट पोजिशन बिल्डप हुई दिखे तो मैं सब बोल सकता हूँ कि मार्केट अप साट जाने के चांसिस है तो देखो यह सब इस टाइक प् यहां ऑर चुका शशलों, हम Dat 있지 डेटा के ऊपर तो conversant pain करने की खुर करेंगे पूड साइट से शप्वर् हुटर करने की खोड़ करेंगे। अगर मैं full close famous,叉व ज्यादाולाइका कउते हैं लेकिन यह कंद यह थोड़ा दूर और ऐुकर करेंद का के दिलुए पहार हुट तो 31,500 पे एक अच्छा खासा क्या है कि OI Build-Up दीख रहा है तो एक मेरा वो भी बोल सकता हूँ कि 31,500 का जो लेवल है वो मेरे लिए रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर सकता है बाद में चलते हैं पूर्ट साइट, पूर्ट साइट से हम सपोर्ट फाइंड करने की कोशिज करेंगे तो पूर्ट साइट में देख रहा हूँ तो सबसे ज्यादा OI Build-Up मेरे को क्या है कि 30,500 पे दीख रहा है लेकिन यह थोड़ा दूर है इसलिए मैं थोड़ा नजदिक आ तो मेरे जो नजदिक के सपोर्ट एंड रजिस्टंस होगे वह होगे 31,000 मेरा सपोर्ट होगा जो मेरा नजदिक का रजिस्टंस होगा वह होगा 31,500 तो अब हम देख लेते मैं निप्टिकल कौन सा मुद दे सकता है तो सिंपल सी बात है अगर मेरे को कोल साइट लॉंग पो लेकिन पूर्ट साइट भी मैरे को ओं पॉजिसे बिल्ड़ या नहीं दिख रही है तो इस पॉर्ण से मैरे को इस मतलब यह हुआ कि market downside जा सकता है पाद में फिर से put side आ जाते है अगर मेरे को put side short position build up हुई दिख रही है तो मैं इसा बोल सकता हूँ कि market upside जा सकता है तो put side मेरे को इधर short position build up हुई दिख रही है तो मैं इसा बोल सकता हूँ कि market upside जाने के chances है तो दो point मिले है जिसमें हम कुछ decision ले सकते हैं तो एक point मिला downside जाने का दूसरा point मिला upside जाने का तो in simple ये भी क्या है कि nifty की तरह कल undecisional रह सकता है तो आप चलते technical analysis की ओर और देख ते कौन सा मेरा support रहेगा कौन सा मेरा resistance रहेगा तो अब हम आ चुके है nifty 50 के chart के उपर तो पहले आज का performance देख लेते आज nifty ने क्या किया तो मैंने कल ही बोला था अगर nifty कल क्या है कि open green में होता है और थोड़ी downside जाने के बाद अगर ये मेरे support zone में से उपर जाता है तो मैं इसमें buying side आऊंगा तो देखो nifty open हुआ green में बाद में थोड़ी downside देखने क मिला है बाद में देखो ये reverse हो गया और देखो reverse कहां से हुआ तो reverse भी वहां से हुआ जहां हमारी क्या है कि resistance लाइन थी तो इसलिए आपको क्या है कि support resistance और ये सब सीखना पड़ेगा कौन सा support होता है कौन सा resistance होता है अगर आपको नहीं आतर तो learn कर लिजे अगर सीखना भी कि नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं हम हर रोज क्या करते है कि एक वीडियो बनाते है जहां से हम option chain analysis करते है और technical analysis करे तो आपको क्या है कि support resistance के बारे में पता चले कि कल ये support हो सकता है कल ये resistance हो सकता है तो आप हमारी इस चैनल को subscribe कर लिजे आपको सब कुछ data इधर मिल इसे तो बार में देखो ये इधर से reverse हो के नीचे आए तो फिर से जो हमारा zone ता वहीं इसने अपना closing दी है तो ये तो हो गए आज का अब देख लेते कल क्या हो सकता है कल मान लेते है market green में open होता है और हमारे zone के आसपास नीचे आता है और इसके आसपास से bullet sign देता है अप जाने के तब मैं इसमें buying में आऊंगा अगर ये क्या है कि market morning में उपर open होता है उपर ही चला जाता है और ये अमारी resistance line के आसपास से नीचे आने का sign देते तब मैं इसमें beer इसमें आऊंगा मतलब sort करूंगा तो simple सी बात है उपर जाएगा तो हम sort के लिए बेठेंगे नीच जाएगा तो हम buying के लिए बेठेंगे तो जो मेरा पहला resistance हो है 1234 जो मेरा दूसरा resistance हो है 12100 तो simple सी बात है अगर मैं support की ओर देखता हूँ तो मेरा पहला support होगा 11990 से लेके 12000 तक और नीचे देखू तो 11950 तक होगा अगर ये इसके भी नीचे चला गए और इस line या ये जो performance देख लेते बाद में कलका देखेंगे तो आज क्या हो market open green में हुआ बाद में थोड़ा retracement देखे हमारे जो ये zone था उसमें से ये touch करके फिर से अपर चला गया देखो अभी ये अपर भी क्या है जो हमारी क्या है कि मैंने बोला था 31500 के आसपास तो ये थोड़ा उससे नी resistance के आसपास से कुछ दिख रहा है reversal type तो आपको वहां से अगर position में हो तो exit हो जाना चाहिए अगर position लेने वाले तो आप वहां से position ले सकते हो जिस side का आपको reversal दिखे तो ये क्या थे हमारी line के आसपास से नीचे आ गया है तो ये तो हो गया आज का अब देखते कल क्या हो सक जाता है तब मैं इसमें buying में आऊंगा अगर ये क्या है कि bullish में open होके उपर चला जाता है और उपर जाने के बाद ये हमारा resistance line है जो 31,500 है वहां से reversal दे रहा है तो में sort में आऊंगा तो ये हो गई buying and selling के opportunity और मान लेते कि चलो कल ये क्या है कि ये line जो हमारी rising support line है उसको break कर के नीचे आगया तो मैं फिर से ये zone जो हमारा है वहां तक wait करूंगा कि ये zone पे कुछ reversal दे रहा है तो मैं फिर से इसमें buying में आऊंगा अगर reversal देता है तब की बात अगर नहीं देता तब मैं कुछ नहीं कर रहा है तो simple सी बात है जो हमारे support होंगे वो कौन से होंगे जो हम जो है वह हमारा support की तरह zone की तरह वर्क करेगा तो इसमें कुछ reversal होता है तब में इसमें buying में आऊंगा अगर 31,000 के नीचे कोई मेरे को level चाहिए तो वह होगा 31,000 तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो निप्टी और बेंग निप्टी के option chain analysis और क्या है के technical analysis पे तो आपको य जैरो like, comment and subscribe कर लीजिए अगर आप like, comment and subscribe कर लीजिए अगर आप like, comment कर गए तब ही तो हमें motivation मिलेगा और वीडियो ये से आगे लिखे हैंगे तो प्लीज जैरो like, comment and subscribe कर देना अगर आपको क्या है कि सीखना है, learning करना है तो हमें हाल-फिलाल indicator पे series बना रहे हैं बाद में उ अच्छा response मिला तो हम उसमें price action बेट करने वाले, तो आपको कुछ learn करना है तो please हमारे इस channel को subscribe कर लीजिए, चलिए मिलते हैं अपने next वीडियो में, तब तकी लिए डटा, goodbye, jaihin